हेलो एवरीवन, Rohitsuchi के चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है और आज हम बनाने जा रहे हैं मटर पनीर की सब्जी, जो कि हम बनाएँगे चूल्हे पे, बिना किसी गरम मसाले के, बिना किसी खड़े मसाले के। तो चलो देखते हैं कि हम कैसे बनाते हैं लाजवाब मटर पनीर की सब्जी। जिसके लिए हमने लिए तीन प्याज, दस से बारह लहसुन की कलियाँ, एक अदरक का टुकड़ा, तीन टमाटर और दो हरी मिर्ची। हम चूल्हे पे बना रहे हैं तो सबसे पहले हम जलाएँगे आग। हमारी आग जल गई है तो अब हम रखेंगे चूल्हे पे कढ़ाई को और इसमें डालेंगे पाँच चम्मच तेल। हमारा तेल गर्म हो गया तो इसमें डालेंगे 1Pinch हींग और आधा चम्मच डालेंगे जीरा। हमारा जीरा ब्राउन होने लग गया तो इसमें डालेंगे हम प्याज, अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट और इसको ऑयल छोड़ने तक अच्छे से पकाएँगे। अभी देखिए हमारा प्याज और हरी मिर्ची का जो पेस्ट है वो अच्छे से पक गया है, वो ऑयल छोड़ा तो इसमें डालेंगे हम टमाटर की प्यूरी। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए हमारे टमाटर की प्यूरी भी अच्छे से पकने वाली है। चूल्हे पे बनाते तो ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। देखिए ये अच्छे से ऑयल छोड़ रही है तो इसमें डालेंगे इसमें डालेंगे थ्री फोर टेबल स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टेबल स्पून डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, टू टेबल स्पून डालेंगे धनिया पाउडर। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि हमारा धनिया डाला हो तो ये मसाला नीचे चिपके नहीं। बिल्कुल पाँच से छः चम्मच हमने इसमें पानी डाला है और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम चूल्हे में वो लकड़ियाँ नहीं डालेंगे, जो धीमी आंच है उस पर हम इसको पकाएँगे मसाले को। चार से पाँच मिनट में ये देखिए हमारा मसाला पक के अच्छे से तैयार हो गया है और इसने अच्छे से ऑयल छोड़ दिया है। तो अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो आपको ग्रेवी जितनी पतली करनी है उसके अकॉर्डिंग आप इसमें पानी डालें। इसमें मैंने आधा गिलास पानी का यूज़ किया है, लगभग डेढ़ सौ एम एल पानी इसमें यूज़ किया है। इस पानी में भी हम धीमी आंच पे अच्छे से उबाल आने देंगे।
अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ज़्यादा या कम कर सकते हैं। पानी में भी देखिए हमारे में उबाल आ गया तो इसमें डालेंगे हम हरा मटर। इसको एक से दो मिनट के लिए पकाएँगे। और अब इसमें डालेंगे हम पनीर। हमने पनीर यहाँ पे 300 ग्राम लिया है। और अब इसमें हम डालेंगे क्रीम। क्रीम की जगह मैंने घर की जो मलाई होती है उसी को फेंट के यूज़ किया। और अब इसमें डालेंगे हम कसूरी मेथी और हरा धनिया। और ये हमारी Matar paneer ki sabji बनके तैयार है। बताइए कैसी लगी आपको मेरी Matar paneer की सब्जी? अगर पसंद आई तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना।